एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। हमारी इस वीडियो में हम थोड़ा सा देखेंगे कि आप किस तरीके से शोल्डर के लिए फंदे छोड़ें और बाकी बीच में किस तरह से बंद करें। मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आती है, हालांकि मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाना सिखाई हुई हैं स्वेटर पे, बैक नेक की शेपिंग बहुत डिटेल में, तो आप वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाया करें। और प्लीज़ जो वीडियोस रिसीव होती है प्लीज़ देखा करें, क्योंकि सब में नॉलेज होती है आपकी हेल्प के लिए। तो अभी हम शुरू करते हैं, आप देखेंगे कि किस तरह से हम यहाँ पे हिसाब लगाएंगे और फिर फंदे छोड़ेंगे, कितने छोड़ने हैं, कैसे छोड़ने हैं, हर साइज़ के हिसाब से आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी। अभी बैक पार्ट जितना हमने बुनना था बुन लिया। आप जिस भी साइज़ के लिए बना रहे हैं, कोई भी नाप अपनी ली है, आप उतना उतना बुन लेंगे जितना आपको बैक नेक शेपिंग से चाहिए। अब बैक नेक की शेपिंग तक पहुंचने के, के बाद हम क्या करेंगे, शेपिंग से पहले आपने देखना है कि आपने शोल्डर कितना रखना है, क्योंकि हमने शोल्डर तो बचाना है ना, जितनी हमें साइज़ चाहिए शोल्डर की। उसके बाद जो फंदे बचेंगे वो हमने बंद कर देने हैं। बट गले का भी आपने ख्याल रखना है कि कितना छोड़ना है। सात इंचेस मुझे इसकी जो है वो शोल्डर चाहिए, सात इंचेस। सात इंचेस क्यों? ये ड्रॉप्ड शोल्डर है। I need seven inches shoulder because this is dropped shoulder. तो इसीलिए मैं देखूंगी कि सात इंचेस के हिसाब से कितने फंदे मैंने छोड़ने हैं। तो आप इसको बेशक फंदे यहाँ से थोड़े से गिरते भी हैं तो थोड़ा सा गिर जाएंगे, लेकिन आप पहले नाप के देख लें सही से इसको शेप दे के कि आपको कितनी सात, अभी और थोड़ा सा इसको खोलें, सही है। ये देखें यहाँ पे इस वाले फंदे पे सात आ रहा है। तो अब हम यहाँ से गिनेंगे कि हमारे पास कितने फंदे आ रहे हैं। यहाँ से दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस। छत्तीस स्टिचेस आ रहे हैं शोल्डर के लिए। Drop shoulder again I am saying, क्योंकि इतना बड़ा शोल्डर नहीं होता नॉर्मल स्वेटर का, भले आप जेंट्स के लिए भी बना। अब वो दूसरी बात है कि बहुत लार्ज साइज स्वेटर है, बहुत जैसे कि हेल्दी लोग होते हैं, वो दूसरी बात है। तो ये लेडीज़ स्वेटर है और इतना बड़ा शोल्डर नहीं होगा, तो ये क्या है, ड्रॉप शोल्डर है, इसलिए इसका सेवन इंचेस शोल्डर हम रखेंगे। तो सेवन इंचेस पे छत्तीस फंदे यहाँ से हो रहे हैं, छत्तीस फंदे यहाँ से छोड़ेंगे, छत्तीस फंदे यहाँ से छोड़ेंगे, सही है, शोल्डर के लिए। अब बीच में जितने फंदे बचेंगे उनको हमने डिवाइड करना है। अब मैंने जो कैलकुलेशन की हुई है उसके हिसाब से मैं दो दो दो, टू टू टू, दो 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 के डिक्रीजेस करना चाह रही हूँ। दो फंदे, दो फंदे, दो फंदे, दो दो के हिसाब से डिक्रीजेस करना चाह रही हूँ। आप देखेंगे कि आप पाँच, तीन, दो, एक, इस तरह से करके भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से दो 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 करके शेपिंग करना चाह रही हूँ, सही है। तो मैं क्या करूँगी, छत्तीस फंदे जो शोल्डर के छोड़े हुए हैं, छत्तीस फंदे वो, और छः फंदे जो मैं डिक्रीज़ करूँगी वो, छत्तीस और छः कितने हुए हैं, फोर्टी टू, बयालीस फंदे। बयालीस फंदे इधर रहने दूंगी, बयालीस फंदे उधर रहने दूंगी, और बीच वाले सारे फंदे हम बाइंड ऑफ कर देंगे शेप शुरू करने से पहले। तो कैसे करेंगे अभी मैं आपको दिखाती हूँ वो कि हम किस तरह करेंगे। वो जो फंदे ड्रॉप हुए हैं आप उनको बैक निडल पे डाल लें। तो अभी हम ये वापस रख के और उसके बाद फिर हम शुरू करते हैं। अब जिस तरह से मैंने कैलकुलेशन की हुई है, हम 42 स्टिचेस यहाँ पे छोड़ेंगे, 42 स्टिचेस यहाँ पे छोड़ेंगे, बीच वाले फंदे बंद कर देंगे। This is setting row after knitting your desired length before back neck shaping. अब सेटिंग रो यहाँ पे बयालीस फंदे में सीधे सीधे बुन लूँगी। यहाँ पे सीधे फंदे मिले हुए हैं मुझे, इसलिए मैं सारे डिज़ाइन के हिसाब से सीधे रख रही हूँ। आप कोई भी स्वेटर बुन रहे हो, जो डिज़ाइन आपने रखी हुई है बैक पे या फ्रंट पे, आप उस उस हिसाब से करेंगे कि पहले इतने फंदे हमने बुन लेने हैं सीधे सीधे। तो 42 स्टिचेस निट। अब देखिए यहाँ पे हमने बयालीस फंदे बुन लिए हैं। मैं काउंट करती हूँ, अगर जिनकी लैंग्वेज सेम नहीं है ताकि उनको हेल्प हो जाए। मैं लिखती भी हूँ तो प्लीज़ गौर किया करें। दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस अठतीस चालीस बयालीस, forty two stitches. Now knit and bind off all stitches to the last forty two stitches. अब सारे फंदे हम बीच में बुन के बंद कर देंगे आखिरी बयालीस फंदों तक, क्योंकि मैंने बोला ना कि इस तरफ से भी बयालीस छोड़ेंगे, इस तरफ से भी बयालीस छोड़ेंगे। ये सेटिंग रो है हमारी। तो बयालीस फंदे हमने बुन लिए। अब कोई भी मेथड आपको आता हो उससे आप बुन के बंद करेंगे। दो फंदे में, ये मैं सिंपल वाला मेथड है कि आप बुन के ये इस तरह से बंद करते जाएं। बीच में जितने भी होंगे हम इसी तरह से अब बंद कर देंगे आखिरी बयालीस फंदों तक। आप देखेंगे कि आपने अपने स्वेटर के लिए कितनी कैलकुलेशन की है। तो मैं इस तरीके से सारे फंदे यहाँ पे बंद कर लेती हूँ। बयालीस फंदे यहाँ पे छोड़े हैं मैंने, बयालीस फंदे, फोर्टी टू स्टिचेस। अब मैंने बीच में काफ़ी फंदे बुन लिए हैं, बंद करके बंद कर दिए हैं। अब गिनती हूँ कि इस तरफ से कितने मुझे चाहिए। बयालीस छोड़ने हैं यहाँ पे मैंने। दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस अठतीस चालीस बयालीस, फोर्टी टू छोड़ दें तो ये भी बंद करना है हमने। तो हम क्या करेंगे, ठीक है, now we have 42 stitches, 41 and 42, 41 फंदे इधर और एक इधर, 42 हो गए अब हमारे पास। अब निट ऑल स्टिचेस, सारे फंदे अब उनको सीधा सीधा बुन लें, उसके बाद फिर हमारी सेटिंग रो कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे हमने ये सारे फंदे भी सीधे बुन लिए हैं। अब हम दोनों कांधे जो हैं, शोल्डर्स जो हैं, सेपरेटली बुनेंगे। We will knit both shoulder separately. तो धागा इस तरफ से है तो पहले यही बुनेंगे। अब रो वन, पहली सिलाई, दिस वाज सेटिंग रो। अब हम पहली सिलाई से गिनना शुरू करेंगे ताकि आपको आसानी हो। Row one for this shoulder, purl all stitches और knit the row as it is as pattern से। मतलब कोई भी डिज़ाइन अगर आप बुन रहे हैं तो आप उसी तरह बस सारे फंदे बुन लें। मैं यहाँ पे मैंने Stockinette Stitch बुना हुआ है ना, जो कि उल्टी साइड से सारे फंदे उल्टे हैं, सीधी साइड से सारे सीधे हैं। तो मैं क्या करूँगी, अभी रो वन उल्टी साइड है, wrong side, purl all stitches, सारे फंदे उल्टे बुन लें। पर्ल मतलब उल्टा, निट मतलब सीधा, सारे फंदे उल्टे बुन लें। सारे फंदे यहाँ पे उल्टे बुन लिए। Row one completed. Now return back, वापस मुड़ेंगे और यहाँ पे हम शेप वाली पहली रो करेंगे। कैसे? रो टू, दूसरी सिलाई, knit and bind off two stitches, सीधा बुन के दो फंदे बंद करेंगे। कोई भी डिज़ाइन बुन रहे हो सीधा बुन के दो फंदे बंद करेंगे। Row two knit and bind off two stitches, दो फंदे सीधा बुन के बंद कर रहे और फिर सारे फंदे सीधे बुन लेंगे। कोई डिज़ाइन बुन रहे हैं तो फिर आप उसको फॉलो करेंगे। सारे फंदे सीधे बुन लेंगे क्योंकि ये Stockinette Stitch है। Knit all stitches, row two knit and bind off two stitches, then knit all stitches. दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो गई। Row two completed. Third row same as row one, purl all stitches. तीसरी सिलाई सारे फंदे पहली सिलाई की तरह उल्टे बुन लेंगे। रिटर्न रो है ना, कोई डिक्रीज नहीं है, कोई फंदा नहीं घटेगा। डिक्रीज मतलब घटाना, इंक्रीज मतलब बढ़ाना। Third row purl all stitches, तीसरी सिलाई सारे फंदे उल्टे बुन लें। थर्ड रो कंप्लीटेड, तीसरी सिलाई हमारी पूरी हो गई। फोर्थ रो, चौथी सिलाई सेम एज रो टू, दूसरी सिलाई की तरह knit and bind off two stitches, दो फंदे सीधे बुन के बंद कर देंगे और सारे फंदे सीधे बुन लें, then knit all stitches. Fourth row, fourth row completed, चौथी सिलाई पूरी हो गई। पांचवी सिलाई पहली सिलाई की तरह सेम उसी तरह सारे फंदे उल्टे बुन लें। Fifth row purl all stitches, Purl all stitches. Fifth row, fifth row completed. पांचवी सिलाई पूरी हो गई। छठी सिलाई same as row two and four, दूसरी और चौथी सिलाई की तरह दो फंदे सीधा बुन के बंद करेंगे, फिर सारे फंदे सीधे बुन लेंगे। छठी सिलाई knit and bind off two stitches, then knit all stitches. Sixth row, sixth row completed. चौथी छठी सिलाई हमारी पूरी हो गई। सिक्स्थ रो छठी सिलाई। सेवेंथ रो सातवीं सिलाई, पहली सिलाई की तरह सारे फंदे उल्टे बुन उल्टा बुनेंगे। सेवेंथ रो सातवीं सिलाई, purl all stitches, seventh row. सातवीं सिलाई पूरी हो गई, seventh row completed. Eighth row, यहाँ पे अब देखिए हमारे सारे डिक्रीजेज हो गए हैं। शेप दे दिया जिस तरह मैंने देना है, आप जिस तरह चाहें उस तरह से घटाएं। सारे फंदे हमने कम कर दिए हैं। अब जितने शोल्डर के लिए चाहिए पीछे उतने होंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बाईस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस। Thirty six stitches we have we wanted for shoulder. So now eighth row we will knit and bind off all stitches. अब छत्तीस फंदे में चाहिए थे ना शोल्डर के लिए, जो लेंथ हमें चाहिए, विड्थ चाहिए थी सात इंच, सात इंचेस मैंने जैसे आपको बताया, तो बाकी तो घटा दिए। अब घटा दिए, जब shaping पूरी हो गई तो अब राइट साइड से eighth row knit and bind off all stitches. Simple method है, बाइंड ऑफ की मैंने छोटी सी वीडियो बताई हुई है, आप सर्च कर सकते हैं how to knit, how to bind off stitches by CLYDKNITS. If you are beginner you can watch that, आप देख सकते हैं बिगनर हैं तो। इसी तरह से सारे फंदे बंद कर लें, knit and bind off all stitches. यहाँ पे हमने सारे फंदे बंद कर दिए हैं, ये देखें शोल्डर के, कंधे के। अब धागे को सिक्योर करके काट लेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा काटेंगे ताकि दोनों शोल्डर सीने के काम आ जाए, दोनों नहीं मतलब फ्रंट और बैक का शोल्डर मिलाने के लिए सीने के लिए काम आ जाए। अगर आप बैक पे छोड़ना भूल जाएं तो आप फ्रंट पे, फ्रंट वाले शोल्डर पे छोड़ सकते हैं। धागा काट लिया हमने यहाँ पे। अब एक शोल्डर रेडी हो गया है, अब दूसरा शोल्डर। तो सेटिंग रो तो हमने इसकी भी बुनी हुई थी ना, अब बैक पार्ट से इसको भी शुरू करेंगे, रो वन काउंट करेंगे। अब थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि देखें यहाँ से तो हम सारे फंदे सीधे बुन रहे थे रो वन, और यहाँ पे इस तरफ से शेप दे रहे थे। अब इस तरफ से शेप आएगा तो हम पहली row, row one, first row for other shoulder wrong side, उल्टी साइड स्वेटर की पहली सिलाई दूसरे शोल्डर के लिए। Purl and bind off two stitches, then purl all stitches. धागा लेंगे और उसको यूं थोड़ा सा इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि वेव इन करेंगे ना, तो हम क्या करेंगे, दो फंदे उल्टा बुन के बंद कर देंगे। इसको इस तरफ कर लें। अब उल्टा बुन के, ये देखें ये वाला धागा है, दो फंदे उल्टा बुन के बंद करेंगे, पहली सिलाई है। अब बाकी थोड़ा सा इसको खींचेंगे ना तो लूज़ नहीं होगा। अब बाकी सारे फंदे उल्टे बुन लेंगे। सॉरी, पहली सिलाई कंप्लीट हो गई पूरी। दो फंदे हमने उल्टा बुन के बंद किए, सारे फंदे फिर उल्टे बुन लिए। Row one completed. Row two दूसरी सिलाई, knit all stitches, no decreases, knit all stitches. फंदे नहीं घटाने हमने अब इस साइड से। अब सारे फंदे सीधे सीधे बुन लेंगे। दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है, कोई डिक्रीज नहीं किया, सारे फंदे सीधे। अब तीसरी सिलाई पहली सिलाई की तरह, third row same as row one, दो फंदे उल्टा बुन के बंद करेंगे और फिर सारे फंदे उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए थोड़ा सा लूज है ना, आपने इसको टाइट करना है। Purl and bind off two stitches, now purl all stitches, सारे फंदे उल्टे। थर्ड रो तीसरी सिलाई, third row completed. Fourth row same as row two, चौथी सिलाई निट ऑल स्टिचेस, सारे फंदे सीधे बुन लें। Fourth row knit all stitches, same as row two. Fourth row completed, चौथी सिलाई पूरी हो गई है। पांचवी सिलाई उसी तरह से दो फंदे उल्टा बुन के बंद करेंगे और बाकी सारे फंदे उल्टे बुन लेंगे। Fifth row purl and bind off two stitches, then purl all. पांचवी सिलाई पूरी हो गई है। छठी सिलाई sixth row knit all stitches, सारे फंदे सीधे बुन लें।
छठी सिलाई पूरी हो गई है, सातवीं सिलाई। अब देखिए यहाँ पे सारे डिक्रीजेस तो हो गए हैं ना, फंदे हमने घटा दिए छः दो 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 करके, लेकिन अब हमने क्या करना है, दोनों शोल्डर को भी तो बराबर रखना है ना। वहाँ पे आठ सिलाइयाँ थी तो यहाँ पे भी आठ ही होंगी, तो हम सातवीं क्या करेंगे, seventh row purl all stitches no decreases, because we need to keep equal rows on both shoulder. This is seventh row, no decreases because we are done with the decreases. सारे फंदे हमने घटा दिए तो सातवीं सिलाई अब सारे फंदे सीधे सीधे, मतलब सिर्फ उल्टे बुन लें, कोई फंदा घटाने की ज़रूरत नहीं है सातवें पे। फिर आठवें पे राइट साइड पे जाके हम बाइंड ऑफ करेंगे। सातवीं सिलाई पूरी हो गई है, सारे फंदे उल्टे। Seventh row completed. Row eight, knit and bind off all stitches from right side, same as here. Eighth row right side, eighth row right side, knit and bind off all stitches. आठवीं सिलाई राइट साइड से सारे फंदे सीधे बुन के बंद करेंगे। दोनों शोल्डर की सिलाइयाँ हमने बराबर रखनी है, ये चीज़ का ख्याल रखिएगा आप, छोटा बड़ा हो जाएगा वरना। सारे फंदे बंद कर लें, knit and bind off all stitches. अब यहाँ पे हमने सारे फंदे बुन के बंद कर दिए, बाइंड ऑफ कर दिए। धागे को सिक्योर करके काट लेंगे, ठीक है, धागा काट लेंगे। और ये हमारा भाई बैक नेक की शेपिंग हो गई यहाँ पे, सही है। जिस तरह से आपको चाहिए आप उस तरह से करेंगे। ये देखें, ये इतना बड़ा गला और ये शोल्डर्स, शोल्डर्स और गला मैंने अपनी नाप के हिसाब से रखा है, आप अपनी नाप के हिसाब से रखेंगे जितनी आपको चाहिए। तो ये वीडियो थी छोटी सी उनके लिए सेपरेटली जो हमेशा पूछते हैं कि किस तरह से हम कैलकुलेशन करके शोल्डर के फंदे घटाएं और क्या आप किसी भी साइज़ को फॉलो करके ये बना सकते हैं। ये स्वेटर की वीडियो मैं बहुत जल्द अपलोड करूँगी, अगर आप बनाना चाह रहे हैं तो डिटेल से बना सकते हैं। लेडीज़ स्वेटर है। वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोज़ रिसीव हो जाए। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।